आज हम सीखेंगे रजोधर्म और जनन स्वास्थ के बारे में चलिए पहले रजोधर्म की चर्चा करें लेंगिक जनन में नर एवं मादा भाग लेते हैं मानव जनन में प्रतेक माह स्त्री के शरीर में दो में से एक अंडाशे द्वारा एक अंडकोशिका परिपकु की जाती है अंडवाहिका में शुकरानू और अंडकोशिका का सनलेयन यानि फ्यूजन होता है जिससे एक निशेचित अंड यानि फोर्टिलाइस एग उत्पन होता है जिसे युगमनज यानी जाइगोट कहते हैं इसका गरभाशय की भित्ती पर अंतर रोपन होता है इसलिए गरभाशय भी प्रती माह निशेचित अंड की स्थापना के लिए तयारी करता है इसकी अंतर वित्ती मासल एवं स्पॉंजी हो जाती है ताकि भुरुण को पोशन प्राप्थ हो सके लेकिन निशेचन नव होने की स्थिती में अंड कोशी का केवल एक दिन जीवित रह सकती है इसलिए निशेचन नव होने पर इस नई पर्त की अवशक्ता नहीं रहती और गर्भाशे के अंतर वित्ती की मरमद हो जाती है यह संपूर्ण क्रिया लगभग 2-8 दिनों में पूर्ण हो जाती है तथा लगभग प्रत्येक माह दोराई जाती है इस क्रिया को रजोधर्म या रितुस्त्राव यानि मेंस्ट्रूएशन कहते हैं यह क्रिया हर्मोन द्वारा नियंद्रित की जाती है रजोधर्म का चक्र यवन आरम से शुरू होता है तथा 45-55 की आयू तक जारी रहता है गर्भधार्ना होने पर इसे रोक दिया जाता है रजोधर्म के दोरान स्त्री को काफी वेदनाए होती है अत्याधिक मात्रा में रक्तस्त्राव होने के कारण कमजोरी भी आ जाती है इस कालवधी में स्त्रीको संसर्ग होने की अधिक संभावना होती है इसलिए इस कालवधी में स्त्रीको आराम और व्यक्तिगत स्वच्चता आवश्चक होती है अब चलिये जानते है जनन स्वास्त्य यानि reproductive health क्या है जनन स्वास्थिय का तातपर्य, जनन के उन सभी पहलूओं जैसे शाररिक, भावनात्मक, व्यभारिक ततर सामाजिक स्वास्थिय से है जनन स्वास्थिय से संबंदित कई समस्याएं हो सकती है जैसे समाज में लड़के और लड़की में भेद, बाल विवाज ऐसी रूडियां, संतानोत पत्ती के लिए परिवार का दबाव तथा शासन का नियंतरण इत्यादी स्त्री का कम उम्र में गर्बधारन करने से, बच्चों के बीच अंतराल कम रखने से या अधिक बार गर्बधारना करने से स्त्री के शारेरिक स्वास्ते पर विपरित परिणाम होता है यदि इच्छा के विरुद गर्बधारना होती है तो इससे मानसिक, शारेरिक तथा विद्ध संबंदित समस्याएं उत्पन हो सकती है और सुरक्षित यौन संबंदों से अनेक रोगों की लेंगिक संचरण की भी संभावना बढ़ जाती है यदि जनन पर नियंत्रण न किया गया, तो एक जनसंख्या में अत्यादिक वृद्धी की समस्या उत्पन होती है, जिसे जनसंख्या विश्वोट यानि पॉपलेशन एक्स्पलोजन कहते है इससे समस्याएं जैसे भोजन एवं साधन समपत्ती में कमी सामाजिक असमानता इत्यादी उपस्थित होती है इसलिए जनन स्वास्ते से समबंदित आवश्यक जानकारी प्रतिक व्यक्ति को होना आवश्यक है इन समस्याओं के समाधान हेतु गर्ब निरोधन की विबन्न युक्तिया खोजी गई चलिए इन्हें जाने शीष्न को ढखने वाले कॉंडों अथ्वा योनी में रखने वाली अनेक युक्तियों जैसे डाइफ्राम, गर्बाशे ग्रिवा टोपी, वॉल्ट, इत्यादी, रबर से बने उपाय, यांत्रिक अवरोध यानि मेकैनिकल बैरियर कहलाते हैं वे शुक्राणू का अंड़कोशिका तक पहुचना रोकते हैं, जिससे गर्बधार ना रोकी जा सकती है। इसी तरह वे रोगों के लेंगिक संचरन को भी रोकने में सहायक होते हैं। गर्ब निरोधब गोलिया यानि कॉंट्रोसेप्टिफ पिल्स स्त्रियो द्वारा खाय जाने वाली दवाईया होती हैं जो हॉर्मोन संतूलन को परिवर्तित करती हैं। इससे अंड़का मोचन नहीं होता और इसलिए निशेचन की संभावना नहीं रहती। इनके कुछ वि ये नर्सो द्वारा अंतर गर्भाशे युक्तियां जैसे लूप, कॉपर्टी, इत्यादी गर्भाशे में लगाई जाती है। ये शुक्राणों की गतिशीलता तथा उनकी निशेचन शमता को कम करती है। उन व्यक्तियों के लिए जिन्हें आगे गर्भावस्ता नहीं च इसे गर्भाशे से हटाया भी जा सकता है। इसे गर्भपात कहते हैं। समाज में पुरुष और स्त्री में भेध होने के कारण कुछ लोग भुरुण का लिंग परिक्षिन करकी मादा गर्भ का चैनात्मक गर्भपात यानि सेक्स सिलेक्टिव अवोशन करते हैं। यह गेर कानूनी है। इससे हमारे देश में शिशुलिंग अनुपात यानि चा तो आज हमने सीखा रजोधर्म और जनन स्वास्ति के बारे में।